दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग यानी बिहार SSC में नई भर्ती आई है। तो चलिए फटाफट ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखिए, इस फॉर्म को कौन कौन फिलअप करेंगे, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, सैलरी कितना क्या मिलता है, सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को ए टू जेड जानकारी देने वाले हैं। तो ये दोस्तों रहा बिहार SSC का ऑफिशियल साइट और हमेशा आप लोगों को हम 100 परसेंट सही जानकारी देते हैं और प्रूफ के साथ सब कुछ दिखाते हैं। तो यहाँ पर आपको भर्ती संबंधित नोटिफिकेशन देखने के लिए सूचना पर यानी कि नोटिस बोर्ड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार बाईस ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। चलिए इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं। और दोस्तों बिहार SSC में भर्ती का दौर शुरू हो गया है। जितनी भी भर्ती के बारे में आप लोगों को बताए हैं सभी भर्ती अब एक एक करके आ रही है। यहाँ पर चलिए सबसे पहले इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों बिहार कर्मचारी चयन आयोग आवश्यक सूचना, यहाँ पर आप डेट भी देख सकते हैं। और बिहार कर्मचारी चयन आयोग में विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार बाईस के अंतर्गत भर्ती दिया गया है, जो कि बिहार SSC के साइट पर उपलब्ध है। और फॉर्म भराना तो फॉर्म आप परसों से यानी कि 22 नवंबर से फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म भरने का लास्ट डेट रखा गया है 24 दिसंबर 2022। तो लास्ट डेट से पहले आप सभी को ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर लेना है बिहार SSC के साइट से। और यहाँ पर भर्ती के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये चीज़ आपको जानना जरूरी है। होता है क्या है कि आप तो फॉर्म भर देते हैं, लेकिन अगर आप रिजर्वेशन का लाभ लेते हैं, अगर आप B C B C category से आते हैं या फिर एस सी एस टी से आते हैं तो जाति प्रमाण पत्र, और अगर आप बी सी बी सी से आते हैं तो बी सी बी सी वालों के लिए N C L non creamy layer बनवाना पड़ता है। तो नहीं बनवाते हैं तो फिर आपको वेरिफिकेशन के समय दिक्कत होगा, क्योंकि यहाँ पर सारा कुछ लिखा गया है कि ऑनलाइन आवेदन के समय आपके पास होना चाहिए, जिसमें यहाँ पर है अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वांछित प्रासंगिक प्रमाण पत्र, शैक्षणिक प्रमाण पत्र, अंक पत्र, विकलांगता प्रमाण पत्र, अस्थायी निवास प्रमाण पत्र, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, ई डब्ल्यू एस, ये सब चीज़ें होना चाहिए। और फॉर्म भरते समय इसका जानकारी भी आपको देना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार बाईस, फॉर्म का तिथि बाईस नवंबर से शुरू है, लास्ट डेट चौबीस दिसंबर 2022 रखा गया है। और यहाँ पर अलग-अलग कैटेगरी का अलग-अलग सीट है, अगर आप दूसरे राज्य से हैं तो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये जो भर्ती है अपराध अनुसंधान विभाग में बिहार पटना के अंतर्गत विधि विज्ञान प्रयोगशाला में वरीय वैज्ञानिक सहायक पोस्ट का यह भर्ती है। तो चलिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन देख लीजिए, सभी पोस्ट का अलग-अलग क्वालिफिकेशन रखा गया है और वरीय वैज्ञानिक सहायक का यहाँ पर पोस्ट है। सीटों की संख्या अलग-अलग है। यहाँ पर पहला देखिएगा, यहाँ पर पदनाम प्रशाखा सहित यहाँ पर है वरीय वैज्ञानिक सहायक और भौतिकी से संबंधित हो गया, तो इसमें जो डिग्री चाहिए भौतिकी से संबंधित है, पदों की संख्या यहाँ पर है और 35% महिलाओं का रिजर्वेशन जो दिया गया इसके बारे में नीचे है। तो इस तरह से आप सीटों की संख्या देख सकते हैं।
और इसके बाद यहाँ पर हो गया वरीय वैज्ञानिक सहायक आग्नेय शास्त्र यानी फायर से संबंधित, तो सत्ताईस यहाँ पर सीटों की संख्या है। तो इस तरह का हायर लेवल का और बहुत ही प्रोफेशनल जॉब होता है। आप नाम ही देखिएगा, वैज्ञानिक सहायक का पोस्ट है, तो बहुत ही अच्छा जॉब है इस तरह से, इसलिए इसमें सीटों की संख्या बहुत कम ही रहता है। और यहाँ पर इस तरह से आप सीटों की संख्या देख लिए। अब चलिए क्वालिफिकेशन अन्य चीज़ों के बारे में देखिए, कैसे क्या सिलेक्शन होगा, सभी चीज़ों के बारे में आप लोगों को बताने वाले हैं। वेतनमान तो लेवल सिक्स के अनुसार इसमें सैलरी है। यहाँ पर देखिएगा इसमें पैंतीस हज़ार पाँच सौ बेसिक सैलरी होता है। तो जब आप शुरुआत कीजिएगा तो इसमें लगभग आपको चौवन से पचपन हज़ार सैलरी मिलने वाला है। महंगाई भत्ता और हाउस रेंट जो भी चीज़ें सरकार की ओर से दी जाती है, सारी सुविधाएं आपको मिलने वाली है। ग्रेड पे बयालीस सौ का ये जॉब जॉब है। और फॉर्म के लिए देखिए यहाँ पर पोस्ट वाइज अलग अलग नहीं भरना है। यहाँ पर उम्मीदवार अपने निर्धारित शैक्षणिक योग्यता के अनुरूप पर शाखाओं के विकल्पों का प्राथमिकता अंकित करते हुए जो भी आपका क्वालिफिकेशन है, फॉर्म आपको एक ही भरना है और उसमें पोस्ट प्रेफरेंस रहेगा, प्राथमिकता के आधार पर दीजिएगा। और उम्मीदवार जिन पर शाखाओं के लिए प्राथमिकता अंकित नहीं करेंगे उन पर शाखाओं के लिए उनके अभ्यर्थित पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। तो आप अपनी योग्यता अनुसार पोस्ट प्रेफरेंस में दे सकते हैं। यहाँ पर टोटल तेरह तरह का अलग अलग पोस्ट है और यहाँ पर सीटों की संख्या के बारे में आप टोटल देख सकते हैं। अब यहाँ पर न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता है, इन सभी चीज़ों के बारे में भी आप लोगों को बताने वाले हैं, सभी चीज़ों के बारे में। और उम्र सीमा देखिएगा तो एक जनवरी 2022 को मांगा जा रहा है। एक जनवरी 2022 को मिनिमम एज जो चाहिए 21 साल चाहिए। अगर 21 साल कंप्लीट हो गया तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैक्सिमम उम्र में यहाँ पर छूट दिया गया है। ये जो है एक जनवरी 2016 से ही मांगा जा रहा है, यानी कि यहाँ पर छः साल का आप लोगों को छूट मिला है। तो मैक्सिमम उम्र देखिएगा जनरल कैटेगरी के लिए है सैंतीस साल, और अगर आप B C B C category से आते हैं या फिर जनरल फीमेल है तो 40 साल, S C S T category के लिए 42 साल। ये जो होना चाहिए एक जनवरी 2016 तक। और मिनिमम का जो कंडीशन रखा गया एक जनवरी 2022, तो बाईस इक्कीस साल जो कंडीशन है ये एक जनवरी 2022 तक और मैक्सिमम एक जनवरी 2016 से काउंट किया जा रहा है। अगर आप बिहार सरकार गृह विभाग से संबंधित कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर पहले से जॉब में है तो यहाँ पर आपको 10 साल उम्र में छूट मिलने वाला है। देखिएगा यहाँ पर जो दिया है संविदा कर्मियों के लिए है, संविदा पर कार्यरत है उसको 10 वर्षों का छूट दिया गया सभी कैटेगरी में। तो ये हो गया उम्र को लेकर। और इसके बाद चयन प्रक्रिया देखिएगा तो चयन प्रक्रिया यहाँ पर 100 अंकों के आधार पर होगा, जिसमें शैक्षणिक योग्यता है, अनुभव है, साक्षात्कार यानी इंटरव्यू है। तो मैट्रिक के लिए टोटल 10 अंक निर्धारित किया गया, प्रथम श्रेणी है तो द्वितीय में 8, तृतीय में 6 अंक। इसके बाद आईएससी यानी इंटरमीडिएट बारहवीं हो गया और इसके लिए 12 अंक निर्धारित किया गया फर्स्ट डिवीजन के लिए, सेकेंड के लिए 10 और थर्ड के लिए 8। इसके बाद बीएससी और बीटेक, तो इसमें क्वालिफिकेशन जो रखा गया या तो बीएससी बीटेक से संबंधित है, तो इसके लिए अगर प्रथम श्रेणी है तो 18 अंक, द्वितीय श्रेणी के लिए 15 और तृतीय के लिए 12 अंक। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा एमएससी, एमएससी एमए या एमटेक यहाँ पर है तो 20 अंक है, 18 अंक हो गया, 16 अंक। तो इस तरह से प्रथम श्रेणी अगर सभी में है तो 60 अंक आपको आसानी से मिल जाएगा।
सेकेंड डिवीज़न है इक्यावन अंक, थर्ड डिवीज़न है बयालीस अंक। तो इस तरह के पोस्ट में दोस्तों देखिएगा स्पेशल क्वालिफिकेशन मांगे जाने के कारण से आसानी से इसमें सिलेक्शन हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर अनुभव है पटना, भागलपुर, मुजफ्फरपुर में अवस्थित बिहार राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला में कार्य अनुभव के लिए यहाँ पर आपको बीस अंक मिलने वाला है। और यहाँ पर देखिएगा तो बारह माह के लिए पाँच अंक इस तरह से निर्धारित है। बारह माह से कम अवधि के लिए कोई अंक आपको नहीं दिया जाएगा। एक वर्ष के लिए यहाँ पर आपको पाँच अंक मिलने वाला है। इस तरह से यहाँ पर आपको अधिकतम बीस अंक निर्धारित किया गया। इसके बाद बीस अंक का इंटरव्यू है तो बीस अंक का इंटरव्यू भी लिया जाएगा। और इसमें क्या होगा कि यहाँ पर देखिएगा सुयोग्य अभ्यर्थियों एमएससी या एमएससी फॉरेंसिक साइंस की डिग्री यूजीसी संबंधित विश्वविद्यालय का होना चाहिए। अभ्यर्थियों का बीटेक एमटेक की डिग्री यूजीसी और यहाँ पर मान्यता प्राप्त सरकारी या गैर सरकारी संस्थान विश्वविद्यालय की सूची में सम्मिलित होना चाहिए। ये तो सभी जॉब में मांगा जाता है कि मान्यता प्राप्त रहना चाहिए। यहाँ पर पोस्ट वाइज देख लीजिए, पोस्ट वाइज देखिएगा यहाँ पर भौतिकी संबंधित जो है इसमें यहाँ पर जो मांगा जा रहा है एमएससी भौतिकी यानी फिजिक्स में मांगा जा रहा है, अथवा अगर गणित में है तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं। इसके बाद अथवा यहाँ पर है बायोफिजिक्स में है, या फिर यहाँ पर देखिएगा अप्लाइड फिजिक्स में है, या फिर एमटेक कंप्यूटर साइंस में है तो भी भर सकते हैं, अथवा लगा हुआ है तो इसमें से कोई एक होना चाहिए, अथवा एमटेक इंस्ट्रूमेंटेशन में है और इसके बाद फॉरेंसिक साइंस में है। दूसरा यहाँ पर एमएससी फॉरेंसिक साइंस के लिए बीएससी अथवा बीटेक पर विषय भौतिकी होना चाहिए। तो यहाँ पर ये क्लियर हो गया। इसके बाद यहाँ पर आग्नेय शास्त्र में यहाँ पर है तो एमएससी गणित या भौतिकी संबंधित होना चाहिए। और तीसरा यहाँ पर है एमएससी फॉरेंसिक साइंस के लिए बीएससी अथवा बीटेक पर विषय भौतिकी अथवा गणित होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिएगा जो पोस्ट यहाँ पर है उसी से रिलेटेड मांगा जा रहा है। जैसे यहाँ पर फोटो संबंधित देखिएगा फॉरेंसिक साइंस में होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर साइबर से संबंधित है तो कंप्यूटर साइंस में एम टेक होना चाहिए। और सामान्य रसायन, आगे दोस्तों आर्ट से संबंधित भी विषय दिया हुआ है तो उसके बारे में भी देख लीजिए, अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप भर सकते हैं। इसके बाद रसायन विज्ञान में तो रसायन शास्त्र में मांगा जा रहा है, या फिर बायोकेमिस्ट्री में, या फार्माकोलॉजी में मांगा जा रहा है, या फॉरेंसिक साइंस में। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर विष विज्ञान में, तो यहाँ पर विष विज्ञान में जो है रसायन शास्त्र में मांगा जा रहा है, या फिर एमएससी विष विज्ञान में होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर विस्फोटक में देखिएगा तो फॉरेंसिक साइंस में होना चाहिए अथवा यहाँ पर एमएससी बीएससी फॉरेंसिक साइंस में होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर नारकोटिक्स है तो इसमें यहाँ पर रसायन शास्त्र में मांगा जा रहा है। इसके बाद यहाँ पर जीव विज्ञान में देखिएगा तो यहाँ पर प्राणी की और वनस्पति शास्त्र अथवा जीव विज्ञान, इसके बाद मानविकी शारीरिक से संबंधित या बायोटेक्नोलॉजी अथवा यहाँ पर अजैविकी। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा मॉलिक्यूलर बायोलॉजी, तो यहाँ पर जो भी सब्जेक्ट दिया हुआ आप अपनी योग्यता अनुसार देख लीजिए। अगर आप इससे संबंधित एमएससी किए हुए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा सीरम में, तो यहाँ पर जीव विज्ञान से संबंधित या फिर प्राणिकी से संबंधित। इसके बाद डीएनए में देखिएगा तो प्राणिकी, जीव विज्ञान, मानविकी, इन सभी विषयों से मांगा गया है। और इसके बाद पॉलीग्राफी का है तो पॉलीग्राफी में एमए जो है यहाँ पर मनोविज्ञान में, तो ये आर्ट वालों के लिए यहाँ पर है। अगर आप एमए मनोविज्ञान साइकोलॉजी में है तो आप इस फॉर्म को भर पाइएगा। क्लिनिकल मनोविज्ञान में विशिष्ट अथवा एमए क्रिमिनोलॉजी।
अथवा यहाँ पर है एमएससी फॉरेंसिक साइंस में। इसके बाद है एमएससी फॉरेंसिक साइंस के लिए बीएससी अथवा बीटेक स्तर पर विषय मनोविज्ञान अथवा क्रिमिनोलॉजी होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा वरीय वैज्ञानिक सहायक नार्को एनालिसिस पर शाखा में, तो इसमें मांगा गया है चिकित्सा अथवा क्लिनिकल मनोविज्ञान में। तो यहाँ पर आप सारा कुछ देख लीजिए, सभी पोस्ट का तेरह तरह का पोस्ट है और सिलेक्शन प्रक्रिया के बारे में आप लोगों को बता ही दिए। तो आप अपनी योग्यता अनुसार इस फॉर्म को भर दीजिए। और दोस्तों बिहार SSC में भर्तियों का दौर शुरू हो गया है। जितनी भी तरह की भर्ती के बारे में आप लोगों को बताए हैं, यहाँ पर ज़्यादातर छात्र जो है सेकेंड इंटर लेवल भर्ती का इंतजार कर रहे हैं कि सेकेंड इंटर लेवल की भर्ती कब आएगी, बिहार SSC ग्रुप डी की टेंथ पास पर भर्ती जो होती है ये सब कब आएगी। तो बहुत जल्द दोस्तों ये सब भर्ती भी आ रही है। सेकेंड इंटर लेवल में राजस्व कर्मचारी, पंचायत सचिव, एलडीसी का ये सब पोस्ट शामिल होता है और ग्रुप डी में टेंथ वाले जो पोस्ट है इसमें प्यून, असिस्टेंट ये सब पोस्ट शामिल होता है। तो ये सभी भर्ती बहुत जल्द आ रही है। और अभी बिहार SSC में आपको हाल फिलहाल कुछ ही दिनों में जो भर्ती देखने को मिलने वाला है ये एग्रीकल्चर कृषि विभाग से संबंधित दिखने वाला है। और यहाँ पर देखिएगा मिनिमम जो क्वालिफिकेशन, यहाँ पर मिनिमम पास मार्क्स जो रखा गया चालीस प्रतिशत, यानी एक सौ में से आपको मिनिमम चालीस लाना ही पड़ेगा। तो ये सारा कुछ आप देख लिए। इसके बाद यहाँ पर मेधा सूची का निर्धारण कैसे क्या होगा, तो चयन प्रक्रिया के बारे में आप देखिए। और यहाँ पर काउंसलिंग लिया जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इंटरव्यू होगा, सारा कुछ होगा। मार्क्स के आधार पर यहाँ पर काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। इन सभी चीज़ों के बारे में परीक्षा शुल्क तो पाँच सौ चालीस रुपये है और अन्य कैटेगरी के लिए एक सौ पैंतीस रुपये। अगर आप general, E W S, B C, E B C साथ हैं तो पाँच सौ चालीस रुपये। सभी कैटेगरी में महिलाओं के लिए एक सौ पैंतीस रुपये का चार्ज रखा गया। फॉर्म आपको ऑनलाइन फिलअप करना है। फॉर्म भरते समय आपके पास सभी डॉक्यूमेंट होना चाहिए। अगर आप B C B C category से आते हैं तो नॉन क्रीमिलियर प्रमाण पत्र आपको देना पड़ेगा। जातीय वासी आय बनाने के बाद आपको ब्लॉक से ही नॉन क्रीमिलियर बनाना है। अगर नहीं रहेगा तो फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको दिक्कत भी हो सकता है। तो सभी चीज़ों के बारे में दोस्तों आप देख लिए और फॉर्म बिल्कुल आप सावधानी से बिहार SSC को ऑफिशियल साइट से फिलअप कीजिएगा। बाईस दिसंबर से लेकर के चौबीस, बाईस नवंबर से लेकर के चौबीस दिसंबर 2022 तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और यहाँ पर देखिएगा तो हार्ड कॉपी आयोग के आयोग के ऑफिस भेजने की ज़रूरत नहीं, यानी ऑनलाइन आपको फॉर्म फिलअप करना है और प्रिंट निकाल करके फॉर्म को रख लेना है। तो यहाँ से दोस्तों इस भर्ती के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी मिल गया। और अपकमिंग भर्ती के बारे में तो अभी एग्रीकल्चर विभाग से संबंधित बहुत ही जल्द भर्ती आ रही है और ब्लॉक कोऑर्डिनेटर का 1400 प्लस पदों पर भर्ती आ रही है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में भी आप लोगों को बताने वाले हैं। बाकी इंटर लेवल, मैट्रिक लेवल पर भी भर्ती बहुत जल्द आ रही है। तो बिहार SSC में भर्तियों का दौर शुरू हो गया है। जितने भी पेंडिंग भर्ती है सभी भर्ती प्रक्रिया के करके शुरू होने वाली है। और आप सभी अगर सचिवालय सहायक का फॉर्म भरे हैं तो सचिवालय सहायक का क्रैश कोर्स एप्लीकेशन पर शुरू है, फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। बहुत जल्द सचिवालय की परीक्षा भी ली जाएगी, अगले महीने ही है, तो बहुत कम समय बचा हुआ है। कम समय में आप लोगों को संपूर्ण तैयारी करना है तो इस क्रैश कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। सभी विषय के आप लोगों को तैयारी के साथ साथ प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सब कुछ मिलने वाला है, जिससे आपका बेहतरीन तैयारी हो जाए।